अनटाइटल्ड चैप्टर अब तक आप लोगों ने पढ़ा। मन्नत के मुंह से एकदम से आह निकल जाती है। मन्नत अपनी कमर को सहलाते हुए हैरानी से प्रेम को देखती है। तो प्रेम मन्नत की तरफ अपनी आई ब्लिंक कर देता। प्रेम को आई ब्लिंक करता हुआ देखकर मन्नत की आंखें हैरानी से बड़ी हो जाती है और प्रेम जाकर डाइनिंग टेबल पर बैठ जाता है और फिर नैना भी आ जाता है। फिर तीनों मिलकर डाइनिंग टेबल पर बैठ जाते हैं और अपना डिनर स्टार्ट करते हैं। अब आगे खाना खाने के बाद नैना अपने रूम में चली जाती है और प्रेम भी अपने कमरे में चला जाता है और लैपटॉप पर अपना काम करने लगता है या फिर यूं कह लो कि मन्नत के आने का इंतजार करने लगता है। नैना अपने कमरे में सोशल मीडिया पर विजय को सर्च कर रही थी और फिर विजय की प्रोफाइल नैना को एक सोशल मीडिया पर मिल जाती है, जिसमें विजय की काफ़ी सारी पिक्चर्स थी, जिसमें से विजय ने कुछ पिक्चर्स में तो ज़्यादातर श्री पीस सूट ही पहना हुआ था, लेकिन उसमें भी विजय बहुत ही ज़्यादा स्मार्ट और हैंडसम लग रहा था। कुछ फोटोज़ पार्टी की थी तो कुछ फोटोज़ जिम की थी, लेकिन एक फोटोज़ में विजय शर्टलेस स्विमिंग पूल में खड़ा था और उस पिक्चर्स में विजय के बाल भीगे हुए थे और पूरी बॉडी पर पानी की बूंदें थी, जिसमें विजय बहुत ही ज़्यादा हॉट एंड हैंडसम लग रहा था। नैना हर एक पिक्चर्स को बहुत ही ध्यान से और अपनी डिजायर नज़रों से देख रही थी और जब नैना विजय को शर्टलेस वाली फोटो में देखती है तो अपने हाथों को रोक नहीं पाती। नैना के हाथ खुद पर खुद लैपटॉप की स्क्रीन पर विजय की बॉडी को टच करने के लिए आगे बढ़ जाते हैं। नैना अपनी आंखों में ढेर सारा प्यार लिए विजय को देख रही थी। नैना मुस्कुराकर विजय की पिक्चर्स को देखते हुए बोलती है, ये हमेशा हॉट एंड हैंडसम लोगों के नाक पर गुस्सा क्यों रखा रहता है? जब पहली बार देखा था तभी समझ गई थी कि छोटी सी नाक पर कितना गुस्सा रहता है। एंड मिस्टर होती ये तो पता चल गया है कि तुम सिंगल हो, लेकिन ज़्यादा दिन तक सिंगल नहीं रह पाओगे। इतना बोलकर नैना लैपटॉप की स्क्रीन को चूम लेती है जिसमें विजय की तस्वीर थी। दूसरी तरफ हॉल में मन्नत इस दुविधा में थी कि वो कौन से कमरे में जाए। कल रात प्रेम की तबीयत खराब थी और प्रेम बेहोश था, इसीलिए मन्नत प्रेम के साथ प्रेम के कमरे में रुक गई थी, लेकिन आज रात तो प्रेम बिल्कुल ठीक है और होश में है और प्रेम के होश में होते हुए तो मन्नत के कदम प्रेम के कमरे में पड़ ही नहीं रहे थे। मन्नत और प्रेम तो पहले से ही अलग अलग कमरे में रहते थे और यहाँ पर तीसरा कमरा नहीं था।
और अगर नैना के कमरे में जाते हैं तो नैना को डिस्टर्ब होगा और अगर नैना कोई सवाल करेगी मन्नत प्रेम के कमरे में ले जाकर उसके कमरे में क्यों आए हैं तो मन्नत क्या जवाब देगी। इसीलिए मन्नत परेशान हो रही थी कि वह कहाँ सोए। मन्नत परेशान होकर खुद में ही बड़बड़ आती है। क्या मुसीबत है, इतने बड़े बिजनेसमैन हैं, तीन चार बेडरूम वाला होटल रूम नहीं ले सकते थे। क्या फ़ायदा इतने पैसे कमाने का जब दिल इतना कंजूस हो। नैना के कमरे में भी नहीं जा सकते। अगर नैना सवाल करेगी तो हम उसका क्या जवाब देंगे कि हम तो तुम्हारे भाई से शुरू से ही नहीं रहते थे तो अब क्यों उनके कमरे में जाएं। नहीं नहीं, हम नैना के कमरे में नहीं जाएंगे और न ही उनके कमरे में जाएंगे। और वैसे भी मन्नत प्रेम की शरारत याद करके बोलती है, वैसे भी उनके पास जाना हमें खतरे से खाली नहीं लग रहा, वो कुछ ज़्यादा ही शरारती होते जा रहे। शाम को कितनी जोर से हमारी कमर पर चुटकी काटी थी और सुबह सुबह तो जैसे हमारे होठों को खा ही जाते। फिर नैना इरिटेट होकर खुद से ही बोलती है, लेकिन अब हम सोए कहाँ, नींद भी बहुत आ रही है। तभी मन्नत का ध्यान हॉल में रखे हुए सोफे पर ज़्यादा है। तो मन्नत की आंखों में सोफे को देखकर एकदम से चमक आ जाती है और मन्नत सोफे को देखकर बोलती है, अरे हाँ, इसका तो हमें ध्यान ही नहीं रहा, ये सोफा बेड से कम थोड़ी ना है, इस पर भी तो हम आराम से फैल कर सो सकते हैं। शुक्रिया सोफा जी, आपने हमारी बहुत बड़ी दुविधा दूर कर दी। दूसरी तरफ प्रेम घड़ी में देता है तो उस वक्त रात के ग्यारह बजे बज रहे थे और प्रेम दरवाजे की तरफ देखता है तो मन्नत अभी भी नहीं आ रही थी। प्रेम दरवाजे को देखते हुए बोलता है, ये मन्नत कहाँ रह गई, अभी तक नहीं आए, ऐसा क्या काम कर रही है जो इसका काम अभी तक नहीं खत्म होगा। प्रेम बिस्तर से उठता है और अपनी स्लीपर पहनकर कमरे से बाहर मन्नत को ढूंढने के लिए आ जाता है। प्रेम मन्नत को किचन में देखता है तो मन्नत उसे वहां पर नहीं दिखाई देती। प्रेम फिर हॉल में मन्नत को देखता है तो प्रेम को मन्नत वहां भी दिखाई नहीं देती क्योंकि मन्नत सोफे पर सो रही थी और प्रेम का ध्यान सोफे पर गया ही नहीं। तो फिर प्रेम को लगता है कि शायद मन्नत नैना के साथ नैना के कमरे में सो रही है और यह बात सोचकर ही प्रेम को गुस्सा आ जाता है। रात के ग्यारह बजे बज रहे थे, इसलिए प्रेम नैना के कमरे में जाकर नैना को डिस्टर्ब नहीं करना चाहता था, इसीलिए प्रेम गुस्से में बोलता है, आज की रात चैन से सो लो, कल की रात तो तुम्हें मेरे साथ मेरे कमरे में मेरे ही बिस्तर पर और मेरे ही नीचे बितानी होगी। प्रेम गुस्से में अपने कमरे की तरफ जा ही रहा होता है कि तभी मन्नत करवट लेती है और मन्नत की हाथों की चूड़ियों का शोर प्रेम के कानों में जाता है। मन्नत की चूड़ियों की आवाज़ सुनकर प्रेम की जाते हुए कदम रुक जाते हैं। प्रेम पलट कर देखता है तो मन्नत उसे तब भी नहीं दिखाई देती, लेकिन प्रेम ने मन्नत की चूड़ियों का शोर साफ साफ सुना था, इसीलिए प्रेम वापस से हॉल में मन्नत को चारों तरफ देखने लगता है और तभी प्रेम का ध्यान सोफे पर सो रही मन्नत पर चला जाता है। वाइट कलर के प्लाजो सूट में मन्नत एक खूबसूरत परी लग रही थी सोते हुए। प्रेम की नज़र जब मन्नत के खूबसूरत चेहरे पर जाती है तो प्रेम की नज़र वहीं ठहर जाती है। नाइट बल्ब की रोशनी में भी मन्नत का चेहरा किसी सोने की तरह चमक रहा था। प्रेम मन्नत की खूबसूरती में मदहोश होकर बस मन्नत को देखे जा रहा था, लेकिन तभी मन्नत फिर से करवट बदल लेती है और अब प्रेम के सामने मन्नत की गोरी पीठ थी, क्योंकि मन्नत के सूट का गला का काफ़ी बड़ा था और उसमें दो डोरियां बंधी हुई थी, जिससे मन्नत की गोरी पीठ बाहर झांक रही थी, जिसे देखकर प्रेम के दिल में हलचल सी पैदा हो जाती है। प्रेम खुद को कंट्रोल करके नीचे झुकता है और मन्नत को अपनी बाहों में उठा लेता है, लेकिन जैसे ही प्रेम मन्नत को अपनी बाहों में उठाता है तो मन्नत की नींद कच्ची हो जाती है, क्योंकि अभी मन्नत गहरी नींद में नहीं सोई थी। और जब मन्नत खुद को प्रेम की बाहों में देखती है तो मन्नत अपने मन में बोलती है, हे महादेव, क्या ये हमें नींद में ही अपने कमरे में ले जा रहे हैं? मन्नत अपनी बात को पूरा बोल भी नहीं पाई थी कि प्रेम मन्नत को अपने कमरे में लेकर आ जाता है और फिर आराम से मन्नत को बिस्तर पर लेटा देता है। लेकिन मन्नत ने अभी भी अपनी आंखें बंद कर रखी थी और सोने का नाटक कर रही थी। मन्नत को देखकर प्रेम मुस्कुराता है और फिर अपनी टी शर्ट निकाल देता है। मन्नत को अपनी बंद आंखों से भी प्रेम की नज़रें खुद पर महसूस हो रही थी। प्रेम मन्नत को मुस्कुराते हुए देख रहा था क्योंकि मन्नत की बंद आंखों की हरकतें बता रही थी कि मन्नत जाग चुकी है। प्रेम धीरे से मन्नत के ऊपर आता है और मन्नत के होठों को बहुत ही प्यार से और हल्के से चूम लेता है और ये होते ही मन्नत की धड़कनें बुलेट ट्रेन की स्पीड से भी ज़्यादा बढ़ जाती हैं। लेकिन फिर भी मन्नत अपनी आंखें नहीं खोलती और अपने सोने का नाटक जारी रखती है। तो प्रेम मुस्कुराकर मन्नत को बोलता है, मैं जानता हूँ वाइफी तुम सो नहीं रही हो तो अपनी आंखें खोलो, क्योंकि आज रात तुम्हें सोने देने के मूड में मैं बिल्कुल भी नहीं हूँ।
लेकिन मन्नत फिर भी अपनी आंखें नहीं खोलती। जब मन्नत अपनी आंखें नहीं खोलती तो प्रेम के चेहरे पर एक डेविल स्माइल आ जाती है। फिर प्रेम अपने एक हाथ से मन्नत के सूट को ऊपर करता है और अपना हाथ मन्नत के सूट के अंदर डालकर मन्नत के पेट को सहलाने लगता है। और अपने पेट पर प्रेम का हाथ महसूस करते ही मन्नत झट से अपनी आंखें खोल देती है। प्रेम जो मन्नत के बराबर में लेटा हुआ था, एकदम से मन्नत के ऊपर आ जाता है और बिना वक्त गवाए मन्नत के होठों को अपने होठों में कैद कर लेता है। और मन्नत अपनी आंखें बड़ी करके हैरानी से प्रेम को देखने लगती है। और प्रेम मन्नत के होठों को शक करते हुए खींच रहा था, उन्हें स्मूच कर रहा था। जब भी प्रेम मन्नत के करीब आता था तो प्रेम खुद पर काबू नहीं कर पाता था और प्रेम दूसरे हाथ से मन्नत की कमर को सहला रहा। च फोर्टी सेवन मदहोशियाँ। खूबसूरत पल। अब तक आप लोगों ने पढ़ा। बिना वक्त गवाए मन्नत के होठों को अपने होठों में कैद कर लेता है और मन्नत अपनी आंखें बड़ी करके हैरानी से प्रेम को देखने लगती है और प्रेम मन्नत के होठों को शक करते हुए खींच रहा था, उन्हें स्मूच कर रहा था। जब भी प्रेम मन्नत के करीब आता था तो प्रेम खुद पर काबू नहीं कर पाता था और प्रेम दूसरे हाथ से मन्नत की कमर को सहला रहा। अब आगे प्रेम के होठ मन्नत के होठों का रस पीने में लगे हुए थे। धीरे धीरे प्रेम मन्नत के होठों और भी ज्यादा पैशनेट होकर को स्मूच करने लगता है और प्रेम की किस में धीरे धीरे मन्नत भी मदहोश होने लगी थी। मन्नत प्रेम का साथ तो नहीं देती, लेकिन मन्नत के हाथ खुद ब खुद प्रेम के बालों में चले जाते हैं और मन्नत के हाथों को अपने बालों में महसूस करके प्रेम का तो जैसे खुशी का ठिकाना ही नहीं रहता। प्रेम और भी ज्यादा डीप और पैशनेट किस मन्नत को करने लगता है। प्रेम अपनी जीभ को मन्नत के होठों पर फेरते हुए अपने जीभ से मन्नत के होठों को खोलता है और अपनी जीभ को मन्नत के मुंह में एंटर करता है और अपनी जीभ को मदद की जीभ से उलझा कर मन्नत की जीभ को शक करता है और मन्नत के मुंह के हर एक कोने का जायका लेता है। और काफ़ी देर तक किस करने के बाद जब मन्नत सांस नहीं ले पाती तो मन्नत प्रेम के कंधे पर हाथ रखकर उसे खुद से दूर करने की कोशिश करती है, लेकिन प्रेम अपनी किस में पूरा डूबा हुआ था, इसीलिए प्रेम मन्नत को छोड़ ही नहीं रहा था और ना ही मन्नत को छोड़ने का कोई इरादा लग रहा था। और तकरीबन 20 मिनट की लंबी किस के बाद जब प्रेम को महसूस होता है कि मन्नत अब बिल्कुल सांस नहीं ले पा रही है तो प्रेम मन्नत के होठों को छोड़ देता है और प्रेम के छोड़ते ही मन्नत गहरी गहरी सांस लेने लगती है।
जिससे मन्नत का सीना ऊपर नीचे हो रहा था। मन्नत अपने आप की सांस को नॉर्मल करते हुए मन्नत में बोलती है, एक बार शुरू होते हैं तो रुकने का नाम नहीं लेते, किस करते करते जान लेंगे क्या। मन्नत सोच ही रही थी कि प्रेम जो अभी भी मन्नत के ऊपर ही झुका हुआ था, मन्नत के गालों पर चूमने लगता है। प्रेम मन्नत के दूसरे गाल को चूमता है, फिर मन्नत के माथे को चूमता है, मन्नत की दोनों आंखों को चूमता है और फिर प्रेम मन्नत के कान को चूमता है। और फिर प्रेम थोड़ा सा नीचे होता है और मन्नत की गर्दन पर अपने होंठ रख देता है और अपनी जीभ से मन्नत की गर्दन को लिक करने लगता है। ये सब कुछ मन्नत के लिए पहला एहसास था जो बिल्कुल नया था। जैसे जैसे प्रेम मन्नत की गर्दन को चूम रहा था, लिक कर रहा था, मन्नत के अंदर सरसराहट सी बढ़ती जा रही थी। मन्नत के रोंगटे खड़े हो रहे थे। प्रेम नीचे आते हुए धीरे धीरे मन्नत की कॉलर बोन को चूमने लगता है। पूरे कमरे में मदहोशी का आलम छा गया था। प्रेम मन्नत के मखमल से जिस्म को पाकर अपना कंट्रोल खो रहा था और प्रेम मन्नत के जिस्म पर अपनी निशानियां बनाते हुए हल्के हल्के मन्नत के कॉलरबोन पर वाइट करने लगता है और मन्नत की मदहोशी भरी सिसकियां निकलने लगती हैं। प्रेम का एक हाथ मन्नत की कमर और पीठ को सहला रहा था और प्रेम धीरे से अपना हाथ मन्नत की पीठ को सहला हुए मन्नत के सूट की डोरियां खोल देता है और फिर प्रेम आगे से मन्नत के सूट के गले को थोड़ा सा और नीचे खिसका आता है, जिससे मन्नत की क्लीवेज काफ़ी दिखाई देने लगते हैं और प्रेम अपने होंठ मन्नत की क्लीवेज पर रख देता है और अपनी जीभ से मन्नत की क्लीवेज को लिक करने लगता है। प्रेम अपना हाथ मन्नत के कंधे पर ले जाते हुए मन्नत के कंधे से सूट को नीचे खिसका देता है और फिर मन्नत की गर्दन, कॉलरबोन, क्लीवेज सब पर अपनी जीभ से लिक करने लगता है। और फिर प्रेम थोड़ा सा और नीचे आता है और मन्नत के पेट से मन्नत के सूट को हटाते हुए अपने होठों को मन्नत के पेट पर रख देता है। मन्नत बहुत गहरी गहरी सांसें ले रही थी। मन्नत के माथे पर पसीने की बूंदें उधर आई थी। मन्नत ने अपने एक हाथ से तकिए को बहुत ही कसके मुट्ठी में पकड़ रखा था और मन्नत का दूसरा हाथ प्रेम के कंधे पर था और मन्नत ने प्रेम के कंधे पर भी अपने नाखूनों को गड़ा रखा था। प्रेम ने जैसे ही मन्नत के पेट पर अपने होंठ रखे तो मन्नत की कमर अपने आप ही थोड़ी सी ऊपर हो गई थी। मन्नत भी प्रेम को नहीं रोक रही थी, बस प्रेम के हर एक छुअन को महसूस कर रही थी और प्रेम की हर एक छुअन मन्नत को मदहोश कर रही थी। मन्नत चाह कर भी खुद पर कंट्रोल नहीं कर पा रही थी और मन्नत के मुंह से मदहोशी भरी सिसकियां निकल रही थी। प्रेम बहुत ही हल्के से बाइट कर रहा था, लेकिन मन्नत की मखमल से बदन पर उसके भी निशान बन रहे थे। प्रेम अपनी जीभ से मन्नत के पेट को लिक करने लगता है।
प्रेम अपनी जीभ को मन्नत की नाभि के इर्द गिर्द घूम आता है, जिससे मन्नत के जिस्म में थर थर थराहट होने लगती है, जिससे प्रेम और भी ज़्यादा एक्साइटेड हो जाता है और मन्नत की नाभि पर थोड़ा जोर से काट लेता है। मन्नत के मुंह से आह निकल जाते हैं। प्रेम मन्नत की नाभि को प्यार से स्मूच करता है और फिर वापस से मन्नत के ऊपर आते हुए मन्नत के होठों पर अपने होंठ रख देता है। मन्नत के होठों को स्मूच करने के बाद प्रेम मन्नत को कंधे से पकड़कर उसे पलट देता है और मन्नत के सूट के जिप को खोल देता है और अपने होंठ मन्नत की पीठ पर रख देता है और मन्नत की पीठ को भी बेतहाशा चूमने लगता है। प्रेम मन्नत की पीठ पर भी हल्के हल्के बाइट कर रहा था। मन्नत ने वाइट कलर की ब्रा पहन रखी थी, जिसके हुक को प्रेम अपने दांतों से तोड़ देता है और ऐसा होते ही मन्नत जैसे झटके से होश में आ जाती है और मन्नत एकदम से सीधी हो जाते हैं। लेकिन तुम इतना मदहोश था कि अपने होंठ मन्नत के गर्दन पर रखकर वापस से उसकी गर्दन को चूमने लगता है। और आप प्रेम के हाथ मन्नत के सूट को निकालने में लग गए थे, लेकिन मन्नत अपने हाथ को प्रेम के हाथ पर रखकर गहरी सांस लेते हुए बोलती है, बस अब रुक जाए। मन्नत के ऐसे बोलने पर प्रेम मन्नत के चेहरे को देखता है, जिसके चेहरे पर पसीने की बूंदें थी और आंखों में एक रिक्वेस्ट, जिसे देखकर प्रेम एक गहरी सांस लेता है और खुद को कंट्रोल करता है और फिर अपने हाथ से जो सूट मन्नत के कंधे से प्रेम ने नीचे कर दिया था उसे सही करता है और फिर अपना मुंह मन्नत की गर्दन में घुस आते हुए मदहोशी में बोलता है, अभी रोक रही हो तो रुक रहा हूँ, अगली बार नहीं रुकूंगा। इन सब के लिए खुद को तैयार कर लो, क्योंकि अब ये हर रात होगा। इतना बोलकर प्रेम मन्नत की गर्दन पर जोर से काट लेता है और फिर प्रेम मन्नत के ऊपर से हटके थोड़ा नीचे आता है और मन्नत के पेट से सूट को हटाते हुए अपना चेहरा मन्नत के पेट पर रख देता है और मन्नत की कमर को टाइटली पकड़ कर सो जाता है। प्रेम को ऐसे सोता देखकर मन्नत प्रेम को बोलती है, आप ऐसे सोने वाले हैं, छोड़िए मुझे, आप ऐसे सोएंगे तो मैं कैसे सो पाऊंगी। प्रेम अपनी आंखें बंद किए ही बोलता है, आदत डाल लो वाइफी, तुम्हें हर रात मुझे ऐसे ही झेलना है। मन्नत इरिटेट होते हुए बोलती है, लेकिन मुझे ऐसे नींद नहीं आने वाली, हटिए आप। क्यों वाइफी, कल रात भी तो मैं ऐसे ही सोया था, तब भी तो तुम सो गई थी ना, और अब मुझे नींद आ रही है तो तुम भी चुपचाप सो जाओ और मुझे भी सोने दो, वरना आगे बढ़ने में मुझे देर नहीं लगेगी। प्रेम की बातों का मतलब समझते हुए मन्नत इससे आगे प्रेम को कुछ नहीं कहती और थक हार कर ऐसे ही सोने की कोशिश करते हैं।
और फिर थोड़ी ही देर में दोनों की नींद की आगोश में चले जाते हैं। अगली सुबह मन्नत की आंख है। सुबह के अलार्म पाँच बजे पर खुल जाते हैं और प्रेम की नींद खराब ना हो इसलिए मन्नत जल्दी से अपनी फ़ोन का अलार्म बंद कर देती है, क्योंकि प्रेम अभी भी सो रहा था। लेकिन अभी की सिचुएशन कुछ और थी। इस वक्त मन्नत प्रेम के सीने पर सर रखकर सोई थी और प्रेम ने मन्नत को अपनी बाहों में ले रखा था। और इस सिचुएशंस को देखकर मन्नत अपने मन में बोलती है, कल रात तो ये मेरे पेट पर सर रखकर सो रहे थे और अभी ऐसा लग रहा है जैसे मैं इनके सीने पर सर रखकर सो रही थी। फिर मन्नत का ध्यान प्रेम के हैंडसम चेहरे पर जाता है जो इस वक्त बहुत ही ज़्यादा मासूम लग रहा था। प्रेम के बाल उसके माथे पर बिखरे हुए थे और प्रेम की घनी पलकें जो इस वक्त बंद थी। मन्नत बहुत ही ध्यान से प्रेम के चेहरे को देख रही थी, शायद पहली बार, क्योंकि कल तो प्रेम की तबीयत खराब थी और प्रेम की तबीयत की चिंता की वजह से मन्नत का किसी और चीज़ पर ध्यान ही नहीं था। लेकिन आज आज एक नई सुबह थी, एक ऐसी सुबह जिसके सपने हमेशा मन्नत ने देखे थे कि एक सुबह ऐसी भी आए जब मन्नत प्रेम की बाहों में अपनी आंखें खोले और जब मन्नत अपनी आंखें खोले तो प्रेम का चेहरा सबसे पहले उसकी आंखों के सामने आए। और आज आज वही सुबह थी। मन्नत अपना हाथ बढ़ाती है और बहुत ही प्यार से प्रेम के चेहरे को छू कर देखती है। पहले मन्नत की उंगलियां प्रेम की धनी पलकों पर, फिर उसके गालों पर और फिर मन्नत की और फिर प्रेम के होठों को अपने अंगूठे से बहुत ही प्यार से सहलाती है। लेकिन तभी प्रेम अपनी आंखें खोल देता है और मन्नत एकदम से हड़बड़ा जाती है। मन्नत एकदम से उठने की कोशिश करती है तो उससे उसकी कमर से पकड़कर खुद से बिल्कुल चिपका लेता है। फिर प्रेम मन्नत के गालों पर आ रहे बालों को उसके कान के पीछे करते हुए बोलता है, कहाँ जा रहे हो वाइफी, फिर मुझे मेरी गुड मॉर्निंग किस तो देती जाओ। मन्नत आंखें बड़ी करके प्रेम को देखती है और अपने मन में बोलती है, कल रात इतनी किसेस की थी वो कम रह गई थी क्या, जो इन्हें फिर से किस चाहिए। तभी प्रेम बोलता है, हाँ वाइफी, मुझे हर रोज मेरी मॉर्निंग किस समय पर मिल जानी चाहिए। चलो तो अब जल्दी से किस दो। मन्नत, मैं आपको कोई केस नहीं देने वाली, समझे आप? छोड़िए मुझे, अगर किस नहीं दोगी तो मैं भी तुम्हें नहीं छोड़ने वाला, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं तुम्हें हमेशा ऐसे पकड़ कर रह सकता हूँ। मन्नत प्रेम से छूटने के लिए हर मुमकिन कोशिश करती है लेकिन प्रेम की पकड़ से आज़ाद नहीं हो पाती। कहाँ हमारा प्रेम छः दशमलव चार इंच का हट्टा कट्टा लड़का और कहाँ हमारी नाजुक सी प्यारी सी कोमल सी मन्नत। मन्नत हार मानकर धीरे से प्रेम के गाल पर किस कर देती है।
और प्रेम जब मन्नत के होठों को अपने गालों पर महसूस करता है तो प्रेम के चेहरे पर एक सुकून वाली मुस्कान आ जाती है। और फिर प्रेम अपने होंठ मन्नत के होठों पर रखकर बहुत ही प्यार से एक सॉफ्ट किस करके मन्नत को छोड़ देता है। प्रेम के छोड़ते ही मन्नत बुलेट ट्रेन की स्पीड से उठती है और वॉशरूम में भाग जाती है। मन्नत को इस तरह भागते हुए देखकर प्रेम के चेहरे पर एक बड़ी सी मुस्कान आ जाती है। और फिर प्रेम अपने दोनों हाथों को अपने बालों में ले जाते हुए बोलता है, अब तुम्हारी ये अदा। च फोर्टी एट प्रेम को हुए खुद से नफरत। अब तक आप लोगों ने पढ़ा। फिर प्रेम अपने होंठ मन्नत के होठों पर रखकर बहुत ही प्यार से एक सॉफ्ट किस करके मन्नत को छोड़ देता है। प्रेम के छोड़ते ही मन्नत बुलेट ट्रेन की स्पीड से उठती है और वॉशरूम में भाग जाती है। मन्नत को इस तरह भागते हुए देखकर प्रेम के चेहरे पर एक बड़ी सी मुस्कान आ जाती है। और फिर प्रेम अपने दोनों हाथों को अपने बालों में ले जाते हुए बोलता है, अब तुम्हारी ये अदा। अब आगे मन्नत आंख बंद करके नहीं रही होती है कि अचानक मन्नत को कुछ याद आता है और मन्नत एकदम से अपनी आंखें होती है और अपना सर पकड़कर अफसोस करते हुए बोलती है, हम तो कपड़े ही नहीं लेकर आए, अब हम बाहर कैसे जाएंगे। और फिर थोड़ा गुस्सा करते हुए बोलती है, ये सब कुछ उन्हीं की वजह से हुआ है, ना वो सुबह सुबह हमें परेशान करते और ना ही हम इस तरह से उनसे डर कर भाग वॉशरूम में आते। लेकिन अब हम क्या करें, हम वॉशरूम से बाहर कैसे जाएंगे, वो भी बिना कपड़ों के, और हमें तो नाश्ता भी बनाना है सभी के लिए। मन्नत एक टॉवल लेती है और उसे खुद से लपेट लेती है, जिसमें उसके कोरे कंधे और खूबसूरत टांगे साफ दिखाई दे रही थी और टॉवल वैसे भी मन्नत की सिर्फ थाई तक ही आ रहा था। मन्नत धीरे से दरवाज़ा खोलती है और फिर सिर्फ अपना सर निकाल कर बाहर देखती है तो बाहर कोई नहीं था। मन्नत राहत की सांस लेती है और फिर बाहर आ जाती है। मन्नत जल्दी से साड़ी निकालती है और साड़ी लेकर वॉशरूम में जा ही रही होती है कि तभी मन्नत रुक जाती है और दरवाजे की तरफ बढ़ जाती है और फिर दरवाजे को अंदर से लॉक कर देती है और फिर आराम से राहत की सांस लेते हुए रूम में ही अपने कपड़े बदलने लगती है। मन्नत ने स्कर्ट और ब्लाउज पहन लिया था और बस अपनी ब्लाउज की डोरी बांधने की कोशिश कर रही थी और मन्नत ने साड़ी को बेड पर रखा हुआ था। मन्नत के बाल अभी भी गीले थे जिनसे पानी टपक रहा था, जिसकी बूंदें मन्नत की गर्दन और पीठ को भिगो रही थी और आगे कॉलरबोन की तरफ से फिसलते हुए मन्नत की क्लीवेज में कहीं गुम हो रही थी।
मन्नत के ब्लाउज में तीन डोरियां थी जिसमें से मन्नत ने दो डोरी बांध ली थी, लेकिन तीसरी डोरी पर मन्नत का हाथ नहीं जा रहा था। लेकिन तभी मन्नत को प्रेम की आवाज़ सुनाई देती है जो कि किसी से फ़ोन पर बात करते हुए बालकनी से कमरे में आ रहा था। और प्रेम की आवाज़ सुनकर मन्नत की आंखें हैरानी से बड़ी हो जाती हैं। और मन्नत जब एकदम से पीछे पलट कर देखती है तो प्रेम उसे ही देख रहा था। मन्नत एकदम से हड़बड़ा जाती है और अपने आप को अपने हाथों से छुपाने की कोशिश करती है। प्रेम की नज़रों की तपिश को मन्नत अपने ऊपर साफ साफ महसूस कर रही थी, जिससे मन्नत को बहुत ही ज़्यादा शर्म आ रही थी और शर्म की वजह से मन्नत के गाल लाल हो रहे थे। प्रेम जो फ़ोन पर बात कर रहा था, अपनी कॉल को कट कर देता है और फ़ोन को जेब में रख लेता है। और प्रेम ने अभी भी अपनी अपर बॉडी पर कुछ नहीं पहन रखा था, सिर्फ एक लोअर पहन रखा था, जिसमें प्रेम की मस्कुलर बॉडी और आठ पैक एब्स साफ दिखाई दे रहे थे। प्रेम मन्नत की तरफ अपने कदम बढ़ा रहा था और मन्नत पीछे होती जा रही थी। मन्नत ने अपना एक हाथ अपने सीने पर रख रखा था और एक हाथ मन्नत ने अपने पेट पर रख रखा था। मन्नत प्रेम के सामने सिर्फ ब्लाउज और स्कर्ट में थी और इसीलिए मन्नत को बहुत ज़्यादा शर्म आ रही थी। प्रेम अपने कदम आगे बढ़ाए जा रहा था और मन्नत डर से अपने कदम पीछे लिए जा रही थी। और पीछे जाते जाते मन्नत तो दीवार से टकरा जाती है और प्रेम भी मन्नत के बिल्कुल नज़दीक आ जाता है और अपने दोनों हाथ मन्नत के इर्द गिर्द दीवार से लगा देता है। और प्रेम के पास आते ही मन्नत अपनी आंखें बंद कर लेती है। मन्नत के इस तरह आंख बंद करने पर प्रेम के चेहरे पर हल्की सी स्माइल आ जाती है। अपने हाथों से खुद को छुपाता हुआ देखकर प्रेम बहुत ही मदहोशी से मन्नत के कान में बोलता है, मेरी ही चीज़ मुझसे ही छुपा रही हो वाइफी, और छुपाने से क्या है फ़ायदा, आज नहीं तो कल तुम्हें मेरा होना है, तब तो तुम्हें सब कुछ दिखाना पड़ेगा। इतना बोलकर प्रेम धीरे से मन्नत के कान पर काट लेता है, जिससे मन्नत और भी ज़्यादा सिहर जाती है। और प्रेम की ये मदहोशी भरी आवाज़ मन्नत की दिल की धड़कन बढ़ाने के लिए काफ़ी थी। फिर प्रेम प्यार से मन्नत के गाल को चूमता है और फिर धीरे से मन्नत के दोनों हाथों को पकड़ता है और उन्हें अलग करके दीवार से लगा देता है। और फिर प्रेम अपनी इंटेंस नज़रों से मन्नत को ऊपर से नीचे तक देखता है। हल्की गुलाबी रंगत गर्दन और कॉलर बोन पर पानी की बूंदें, भीगे बाल और जिस्म से आती भीनी भीनी खुशबू।
जो प्रेम को अपना कंट्रोल होने पर मजबूर कर रही थी। और अपने आप को कंट्रोल ना करते हुए प्रेम अपने होंठ मन्नत की गर्दन पर रख देता है और अपनी जीभ से मन्नत की गर्दन पर फिसलती हुई पानी की बूंदों को लिक करने लगता है। मन्नत बहुत धीरे से अपनी कप कपाती आती जुबान में बोलती है, ऐ सा ऐसा मत करिए, छोड़ छोड़ दीजिए। लेकिन प्रेम के कानों में तो जैसे मन्नत की आवाज़ सुनाई ही नहीं दे रही थी। प्रेम मन्नत का एक हाथ छोड़ता है और उसकी कमर से पकड़कर खुद से चिपका लेता है और मदहोश होकर प्रेम मन्नत की गर्दन और कॉलर बोन को चूमने लगता है। मन्नत अपने एक हाथ से प्रेम को खुद से दूर करने की कोशिश करती है और जब प्रेम अलग नहीं होता तो मन्नत अपने एक हाथ के नाखून से ही प्रेम की चेस्ट पर खरोच देती है, लेकिन प्रेम को तो इससे भी कोई फर्क ही नहीं पड़ता और प्रेम मन्नत को नहीं छोड़ता। लेकिन तभी दरवाजे से नैना की आवाज़ आती है। नैना दरवाज़ा बजाते हुए बोलती है, भाई भाई आप उठ गए, कुणाल भाई आए हैं। नैना की आवाज़ सुनकर प्रेम रुक जाता है और जैसे ही प्रेम की पकड़ मन्नत पर ढीली होती है, मन्नत जल्दी से साड़ी उठाकर बाथरूम में भाग जाती है और प्रेम गहरी सांस लेकर खुद को कंट्रोल करता है और दरवाज़ा खोलता है। नैना कुछ बोलती उससे पहले ही नैना की नज़र प्रेम के सीने पर जाती है जहां पर खरोच के निशान थे और नैना एकदम से बोलती है, भाई ये कैसे हुआ? तो प्रेम भी अपने सीने पर नज़र डालता है जहां पर मन्नत के खरोच के निशान थे, जिन्हें देखकर प्रेम के चेहरे पर गहरी स्माइल आ जाती है। तभी नैना प्रेम को मुस्कुराता हुआ देखकर पूछती है, भाई मैं आपसे कुछ पूछ रही हूँ और आप मुस्कुरा रहे हैं। तो प्रेम नैना को जवाब देता है, कुछ नहीं हुआ, बस एक जंगली बिल्ली थी, पंजा मार दिया। नैना कंफ्यूज होकर बोलती है, जंगली बिल्ली और यहाँ ये कैसे हो सकता है? तभी प्रेम नैना को बोलता है, तुम्हें प्रैक्टिस के लिए नहीं जाना, तुम काफ़ी छुट्टी कर रही हो नैना। तभी नैना अपनी सफाई देते हुए बोलती है, नहीं भाई, मैंने जो छुट्टियां ली थी वो कल खत्म हो गई और आज से मैं वापस हॉस्पिटल ज्वाइन कर रही हूँ। नैना एक डॉक्टर है जो इस वक्त अपनी इंटर्नशिप कर रही हो। तभी मन्नत भी साड़ी पहनकर आ जाती है। मन्नत ने लाइट ग्रीन कलर की साड़ी पहनी थी जो जिसमें मन्नत बहुत खूबसूरत लग रही थी। और मन्नत फिर जल्दी से आईने के सामने जाती है और अपनी मांग में सिंदूर, कान में झुमके, होठों पर लिपबाम, माथे पर बिंदी, आंखों में काजल। और इतने में ही मन्नत कहर ढाने के लिए तैयार थी। फिर मन्नत नैना को बोलती है, बस नैना मुझे थोड़ा टाइम तो मैं अभी तुम्हारे लिए नाश्ता बना देती हूँ। तभी नैना बोलती है, कोई बात नहीं भाभी, आज आप थोड़ा लेट हो गई थी तो इसीलिए मैंने नाश्ता बना दिया है।
चलिए हम सब मिलकर नाश्ता करते हैं। भाई आप भी जल्दी से फ्रेश होकर आ जाए, फिर साथ में मिलकर नाश्ता करेंगे। और फिर मन्नत नैना के साथ वहां से किचन की तरफ चली जाती है और प्रेम वॉशरूम चला जाता है। थोड़ी ही देर में प्रेम तैयार होकर आता है। आज प्रेम में ब्लैक कलर का श्री पीस सूट पहना हुआ था, जिसमें प्रेम हमेशा की तरह बहुत ही ज़्यादा चार्मिंग लग रहा था। प्रेम डाइनिंग टेबल पर आकर बैठ जाता है तो मन्नत प्रेम के लिए नाश्ता सर्व करती है और तभी कुणाल एक हाथ में फाइल लेकर प्रेम के पास आता है और फाइल प्रेम को देता है। प्रेम अपने एक हाथ से नाश्ता कर रहा था और दूसरे हाथ से फाइल को टेबल पर रख कर उसके पन्ने पलटते हुए उसे रीड कर रहा था। और तभी मन्नत जो प्रेम के लिए गिलास में जूस निकाल रही थी, वो जूस का गिलास मन्नत के हाथ से छूट जाता है और फाइल पर गिर जाता है, जिसे देखकर मन्नत की आंखें डर से बड़ी हो जाती है और मन्नत डर से दो कदम पीछे हो जाती है और मन्नत डरते हुए अपनी लड़खड़ा की जुबान से बोलती है, माँ फ माँ फ माफ कर दीजिए, गलती से हो गया, मैंने जानबूझकर नहीं किया। मन्नत को इस तरह से डरता हुआ देखकर प्रेम खड़ा होता है और मन्नत की तरफ अपने कदम बढ़ाता है तो मन्नत डर से अपने कदम और पीछे ले जाने लगती है और अपने दोनों हाथों को आगे करते हुए अपना चेहरा एक तरफ कर लेती है, जिसे देखकर साफ पता चल रहा था मन्नत प्रेम से ऐसे डर रही थी जैसे प्रेम अभी उससे थप्पड़ मारने वाला हो। और मन्नत को खुद से इस तरह से डरता हुआ देखकर प्रेम का दिल दर्द से भर जाता है। प्रेम को अपने सीने में दर्द महसूस हो रहा था। ऐसा लग रहा था जैसे किसी ने उसके सीने में छुरा घोंप दिया हो। और प्रेम को भी वो पल याद आ जाता है जब ऐसे ही मन्नत के हाथों से प्रेम की फाइल पर कॉपी गिर गई थी और प्रेम ने बिना सोचे समझे मन्नत को एक जोरदार थप्पड़ मार दिया था, जिससे मन्नत समझ नहीं पाई थी और जमीन पर गिर गई थी। और वह पल याद करते ही प्रेम को भी अपने आप पर गुस्सा आने लगता है। प्रेम को भी अपने आप से ही घिन लगती है। जिस लड़की पर किसी की नज़र बर्दाश्त नहीं कर सकता, जिस लड़की को वो आज फूलों से भी ज़्यादा नाजुक तरीके से संभाल कर रखता है, उसी लड़की पर कभी प्रेम ने हाथ उठाया था, उसे घर से बाहर निकाला था। सारी बातों को याद करके प्रेम को खुद से नफरत होने लगी थी। लेकिन प्रेम फिर खुद को कंट्रोल करके अपना हाथ आगे बढ़ाता है और मन्नत का हाथ पकड़कर उसे अपनी तरफ खींच लेता है और उसे अपने सीने से लगा लेता है।
और मन्नत जो डर से कांप रही थी, उसकी कपकपाहट को प्रेम अच्छे से महसूस कर रहा था और यह सारी चीज़ें प्रेम के दिल में किसी खंजर का काम कर रही थी। प्रेम अपने एक हाथ से मन्नत की पीठ को सहलाते हुए बहुत ही प्यार से मन्नत को बोलता है, कोई बात नहीं जान, फाइल ही तो है तो दोबारा बन जाएगी, इसमें डरने वाली कोई बात नहीं। प्रेम की बात सुनकर मन्नत अपना चेहरा ऊपर उठाते हुए प्रेम को देखती है और अपनी आंसू भरी नज़रों से प्रेम को देखते हुए बोलती है, आप मुझसे नाराज़ नहीं हैं। प्रेम मन्नत के आंसू पहुंचते हुए बहुत ही प्यार से बोलता है, नहीं, मैं इतनी सी बात के लिए तुमसे कैसे नाराज हो सकता हूँ, बल्कि मैं तुमसे किसी भी बात के लिए कभी भी नाराज नहीं हो सकता। Because I love your जान, you are my life, my heart beat. और कोई अपने दिल की धड़कन से कैसे नाराज हो सकता है। च फोर्टी नाइन राहुल की गंदी नज़र मन्नत पर। अब तक आप लोगों ने कहा। प्रेम मन्नत के आंसू पहुंचते हुए बहुत ही प्यार से बोलता है, नहीं, मैं इतनी सी बात के लिए तुमसे कैसे नाराज हो सकता हूँ, बल्कि मैं तुमसे किसी भी बात के लिए कभी भी नाराज नहीं हो सकता। Because I love your जान, you are my life, my heart beat. और कोई अपने दिल की धड़कन से कैसे नाराज हो सकता है। अब आगे प्रेम फिर मन्नत को अपने साथ निंग टेबल पर बैठता है और उसे पानी पिलाता है। एक हाथ से प्रेम मन्नत को पानी पिला रहा था और दूसरे से मन्नत की पीठ को सहला रहा था और उसे चुप करने की कोशिश कर रहा था। पानी पीने के बाद मन्नत प्रेम को अपनी भरी आंखों से देखती है और फिर खुद ही उसके सीने से लग जाती है और प्रेम उसे अपनी बाहों में भर लेता है। तेरे गले लगकर तेरी ही शिकायत करनी है, मुझे तेरे साथ रहकर तुझसे ही लड़ाई करनी है, और भले ही तू खफा हो मुझसे, पर मुझे तो सिर्फ तुझसे ही बात करनी है। मन्नत को अपने सीने से लगाए प्रेम अपने मन में बोलता है, मैं जानता हूँ जान, मैंने पास्ट में बहुत गलती की है और मैं उन्हें पीछे जाकर सही भी नहीं कर सकता, लेकिन I promise मैं तुम्हारी लाइफ में इतनी खुशियाँ भर दूंगा कि दुखों का एक कतरा तक भी तुम तक नहीं पहुंचने दूंगा। तुम तक पहुंचने वाले हर एक दर्द को प्रेम सिंघानिया से होकर गुजरना होगा, और अगर किसी ने तुम्हें तकलीफ पहुंचाने की गलती से भी गलती की तो मैं उसका वजूद इस दुनिया से मिटा दूंगा। तभी नैना अपना गला साफ करते हुए बोलती है, भैया भाभी अगर आप दोनों को ऐसे ही रोमांस जारी रखना है तो कमरे में चले जाए। वो क्या है ना, आप दोनों को ऐसे रोमांटिक रोमांटिक होता हुआ देखकर हम जैसे सिंगल लोगों, नैना अपने दिल पर मारते हुए बोलती है, हम जैसे सिंगल लोगों का दिल बहुत दुखता है और आप जैसे लोग हमारे इस नन्हे से दिल पर बिल्कुल रहम नहीं खाते। फिर थोड़ा रोने का नाटक करते हुए खुलेआम शुरू हो जाते हो यार, कुछ तो रहम करो हमारे नन्हे से दिल पर। नैना की बातें सुनकर मन्नत मुस्कुराते हुए प्रेम से अलग हो जाती है और प्रेम नैना के सर पर हल्की सी चपत लगाते हुए बोलता है, नौटंकी कहीं की। इतना बोलकर प्रेम कुणाल के साथ वहां से निकल जाता है और मन्नत अपने कमरे में चली जाती है। लेकिन तभी मन्नत का ध्यान टेबल पर रखे प्रेम के फ़ोन पर जाता है और प्रेम के फ़ोन को देखकर मन्नत बोलती है, अरे ये अपना फ़ोन तो यही भूल गए। मन्नत फ़ोन उठाकर बाहर की तरफ जाती है, लेकिन तब तक प्रेम लिफ्ट के अंदर जा चुका था। मन्नत भी जल्दी से दूसरी लिफ्ट में चली जाती है। मन्नत नीचे पहुंचती है तो प्रेम दरवाजे से बाहर जा रहा था। मन्नत आवाज़ लगाती है, सुनिए। सभी प्रेम के बॉडीगार्ड मन्नत के सामने आ जाते हैं और मन्नत को प्रेम के पास जाने से रोक कहते हैं, क्योंकि कोई भी बॉडीगार्ड मन्नत को नहीं पहचानता था, क्योंकि ये बॉडीगार्ड प्रेम के लंदन के ही बॉडीगार्ड थे जो मन्नत के बारे में नहीं जानते थे। ये सब बॉडीगार्ड जो स्पेशली ट्रेंड किए गए थे, परिंदा भी प्रेम के पास तक नहीं पहुंच सकता था। इन बॉडीगार्ड के होते हुए मन्नत की आवाज़ प्रेम के कानों तक पहुंच जाते हैं और प्रेम चलते हुए रुक जाता है। प्रेम पीछे पलट कर देता है तो बॉडीगार्ड ने मन्नत को रोक रखा था और जब मन्नत देखती है कि प्रेम रुक गया है और पलट कर उसे ही देख रहा है तो मन्नत आगे बढ़ती है। तभी एक बॉडीगार्ड मन्नत के पेट पर हाथ रखने वाला होता है उसे रोकने के लिए, लेकिन उससे पहले ही प्रेम की एक गुस्से भरी आवाज़ आती है। प्रेम गुस्से में दहाड़ते हुए बोलता है, Don't even make the mistake of touching it. If even a finger touches it, your hand will not be safe. उसे छूने की कोशिश भी मत करना, अगर एक उंगली भी उसे टच हुई तो तुम्हारा हाथ सही सलामत नहीं बचेगा। प्रेम की गुस्से भरी आवाज़ सुनकर बॉडीगार्ड एकदम से पीछे हो जाता है और बॉडीगार्ड मन्नत को आगे जाने का रास्ता दे देते हैं और प्रेम भी उधर से आगे आता है और मन्नत भी। प्रेम मन्नत के पास आकर मन्नत से पूछता है, क्या हुआ वाइफी, इतनी जल्दी मेरी याद आ गई? तुम कहो तो ऑफिस ही ना जाऊंगा। प्रेम की शरारत भरी बातें सुनकर मन्नत अपनी आंखों को रोल करते हुए प्रेम का फोन आगे बढ़ा देती है और फिर मन्नत प्रेम को बोलती है, आप अपना फ़ोन कमरे में भूल गए थे, मैं बस आपको आपका फ़ोन देने आई थी और वैसे भी अगर आप घर रहेंगे तो सिर्फ मुझे परेशान करेंगे और कुछ नहीं करेंगे, तो इससे अच्छा है कि आप ऑफिस ही जाएं। इतना बोलकर मन्नत प्रेम का फ़ोन प्रेम के हाथ में पकड़ा देती है और जाने लगती है, लेकिन तभी प्रेम मन्नत का हाथ पकड़ लेता है और उसे जाने से रोक देता है।
मन्नत सवालिया नज़रों से प्रेम को देखती है तो प्रेम आगे बढ़कर प्यार से मन्नत का माथा चूम लेता है और बोलता है, शाम को मिलते हैं वाइफी। इस तरह सबके सामने किस करने पर मन्नत को बहुत ज़्यादा शर्म आती है और शर्म से मन्नत के गाल लाल हो जाते हैं और मन्नत शर्माते हुए वहां से जल्दी से चली जाती है। मन्नत के जाने के बाद प्रेम उन बॉडीगार्ड्स के आगे आता है जिन्होंने मन्नत को रोका था। How dare you stop my wife? तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरी वाइफ को रोकने की? बॉडीगार्ड डरते हुए बोलते हैं, I am sorry sir, we did not know that she is your wife. हमें नहीं पता था कि वह आपकी वाइफ है। We will not make such mistake in future. Just forgive us one last time. आगे से हम ऐसी गलती नहीं करेंगे, बस आखिरी बार हमें माफ़ कर दीजिए। प्रेम बहुत ही सर्द आवाज में बोलता है, Good, always remember what you say. Prem Singhania never gives a second chance to make a mistake. अपनी कही बात को हमेशा याद रखना, प्रेम सिंघानिया गलती करने का दोबारा मौका नहीं देता है। अपने बॉडीगार्ड्स को धमकी देकर प्रेम वहां से चला जाता है। मन्नत लिफ्ट के बाहर खड़े होकर लिफ्ट का वेट कर रही थी। तभी मन्नत को एक जानी पहचानी आवाज़ सुनाई देती है। मन्नत पीछे पलट कर देखती है तो एक लड़की जिसने इस वक्त एक वन पीस ब्लैक कलर की ड्रेस पहनी हुई थी और अपने साथ खड़े लड़के से झगड़ा कर रही थी। उन दोनों को देखकर मन्नत जल्दी से वहां से जाना चाहती थी क्योंकि मन्नत समझ गई थी कि अगर इस लड़की ने मन्नत को देख लिया तो फिर से कुछ न कुछ कड़वा ही बोलेगी। कहते हैं कि अपने पराए हो जाते हैं और पराए अपने, और ऐसा ही मन्नत का रिश्ता इस लड़की के साथ। ये लड़की उसकी कजन सिस्टर थी, अर्चना भारद्वाज, और जो लड़का अर्चना के साथ था वह उसका पति राहुल खुराना था। अर्चना की शादी एक साल पहले ही हुई थी। अर्चना मन्नत को बिल्कुल भी पसंद नहीं करती थी। जब भी अर्चना मन्नत के सामने आती थी तो अर्चना हमेशा ही मन्नत को कटाक्ष भरे शब्द बोला करती थी, क्योंकि अर्चना विजय को पसंद करती थी और विजय अर्चना की तरफ नज़र उठाकर भी नहीं देखता था। और एक दिन अर्चना ने अपनी दिल की बात विजय को बता दी थी तो विजय ने अर्चना को सीधा सीधा मना कर दिया था और उसको बोला था कि मैं मन्नत से प्यार करता हूँ और उसके अलावा मैं किसी को भी अपने दिल में जगह नहीं दे सकता। एक तो अर्चना मन्नत की खूबसूरती से हमेशा जलती थी और दूसरा विजय ने उसे रिजेक्ट कर दिया था, इसीलिए अर्चना मन्नत को अपना जानी दुश्मन समझती थी। और फिर अर्चना की शादी राहुल से हो गई। राहुल विजय से भी बड़ा बिजनेसमैन था, इसीलिए अर्चना को अपने ऊपर और भी ज़्यादा घमंड हो गया कि उसने विजय से भी अच्छा लड़का पा लिया।
और जब अर्चना को ये पता चला था कि मन्नत का पति उसे तलाक देना चाहता है तो अर्चना बहुत खुश होती है। मन्नत वहां से जाने ही वाली थी कि तभी अर्चना की नज़र मन्नत पर पड़ जाती है और अर्चना हैरानी से बोलती है, मन्नत तुम यहाँ? अर्चना की आवाज़ सुनकर मन्नत ज़ोर से अपनी आंखें बंद कर लेती है और हाथों की मुट्ठी बीच लेती है और मन्नत अपने चेहरे पर नकली मुस्कुराहट लाते हुए पीछे पलट दी है और अपने चेहरे पर नकली मुस्कुराहट बनाए हुए मन्नत बोलती है, अरे अर्चना दीदी आप यहाँ? अर्चना एटीट्यूड से मन्नत के सामने आते हुए मन्नत को बोलती है, ये सवाल तो मुझे तुमसे करना चाहिए। मन्नत तुम यहाँ लंदन में क्या कर रही हो? मन्नत कुछ बोलती उससे पहले ही राहुल अर्चना से बोलता है, बेबी ये तो तुम्हारी कजन सिस्टर है ना, क्या नाम बताया था तुमने इसका? ममता रानकन मन्नत, राइट? तो अर्चना अपनी गर्दन हाँ में हिला देती है। राहुल मन्नत को ऊपर से नीचे देखते हुए बोलता है, बेबी तुमने बताया था कि तुम्हारी कजन सिस्टर का डिवोर्स हो गया है। राहुल अपनी हवस भरी नज़रों से मन्नत को देखते हुए बोलता है, लगता है इसके पति में जरूर कुछ ना कुछ कमी होगी, वरना इतनी खूबसूरत बीवी को कोई पागल ही छोड़ सकता है। राहुल की बातों पर मन्नत को गुस्सा आ जाता है और मन्नत गुस्से में राहुल को जवाब देती है, ऐसा कुछ भी नहीं है जीजू, मेरे पति ने मुझे तलाक नहीं दिया है और मैं यहाँ पर अपने पति के साथ ही आई हूँ और फिलहाल मेरे पति काम से बाहर गए हैं। इतना बोलकर मन्नत वहां से जाने लगती है। राहुल को रोते हुए बोलता है, अरे आप तो नाराज हो गई साली साहिबा, अगर हमने आपका दिल दुखाया है तो हम उसके लिए माफ़ी चाहते हैं। तभी अर्चना बोलती है, तो क्या तुम इसी होटल में रुकी हुई है? मन्नत बस अपनी गर्दन हाँ में हिला देती है। मन्नत की हाँ सुनकर अर्चना की आंखों में चमक आ जाती है। अर्चना मन्नत को बोलती है, ओ ग्रेट, हम भी इसी होटल में रुके हैं, तो फिर एक काम करते हैं, शाम को सबने मिलकर डिनर करते हैं किसी होटल के रेस्टोरेंट में। मन्नत तुम अपने पति को अपने साथ लाना मत भूलना। तभी मन्नत कुछ बोलने को होती ही है, लेकिन अर्चना उसकी बात को बिना सुने ही बोलती है। अर्चना अपने चेहरे पर झूठी मुस्कान लाते हुए बोलती है, मन्नत मुझे कोई बहाना नहीं सुनना, मैंने कह दिया ना कि हम सब साथ में मिलकर डिनर करेंगे।
आज रात तो साथ में करेंगे, तुम अपने पति को लेकर जरूर आना। और फिर अर्चना अपने मन में बोलती है, आखिर मैं भी तो देखूं तुम्हारा पता है कौन। तुम्हारी शादी पर तो मैं गुस्से की वजह से नहीं आई थी, लेकिन सुना था कि तुम्हारी शादी किसी बड़े बिजनेसमैन से हुई है, तभी तो तुम्हारे पति ने इतने बड़े होटल में रूम बुक किया हुआ है। अर्चना मन्नत की हंसी उड़ाते हुए अपने मन में बोलती है, तुम्हारा पति कितना भी अमीर क्यों ना हो, लेकिन मेरे पति के जितना हैंडसम नहीं हो सकता। बहुत अच्छे से जानती हूँ, इन अमीर लड़कों को पैसों की गुरूर में खुद पर ध्यान बिल्कुल नहीं देते। पेट बाहर निकल जाता है, सर के बाल गायब हो जाते हैं और मुझे पक्का यकीन है तुम्हारा पति भी कुछ ऐसा ही होगा। अर्चना अपने ख्यालों में गुम थी। तभी राहुल अर्चना को उसके ख्यालों से बाहर निकालते हुए बोलता है, बेबी हम यहाँ पर अपना सेकंड हनीमून मनाने आए हैं और तुम्हारा ध्यान मुझ पर होने की जगह कहीं और ही गुम है। अर्चना राहुल को बोलती है, I am so sorry baby, मैं कुछ सोच रही थी बस। मन्नत आप दोनों अपना हनीमून एंजॉय कीजिए, मैं आप दोनों के बीच में कबाब में हड्डी नहीं बनना चाहती, इसीलिए मैं जा रही हूँ, आप अपना हनीमून एंजॉय करें। इतना बोलकर मन्नत लिफ्ट की जगह सीढ़ियों से ऊपर जाने लगती है और राहुल अपनी हवस भरी नज़रों से मन्नत को पीछे से देखता है। राहुल की नज़र मन की साड़ी में से झांकती हुई कमर और फिर उसकी बॉम्ब पर थी। राहुल मन्नत के पीछे से परफेक्ट फिगर को देखते हुए अपने मन में बोलता है, क्या कमाल की लड़की है, एक रात के लिए अगर मुझे मिल जाए तो मज़ा आ जाए, और अगर इसके पति को इसमें इंटरेस्ट नहीं है तो मेरे लिए तो काम और भी आसान हो जाएगा। राहुल अपनी हवस भरे इरादों को कामयाब करने के लिए एक अपने मन में प्लान बनाने लगता है। च फिफ्टी एक और नई दुश्मन। अब तक आप लोगों ने पढ़ा। राहुल मन्नत के पीछे से परफेक्ट फिगर को देखते हुए अपने मन में बोलता है, क्या कमाल की लड़की है, एक रात के लिए अगर मुझे मिल जाए तो मज़ा आ जाए, और अगर इसके पति को इसमें इंटरेस्ट नहीं है तो मेरे लिए तो काम और भी आसान हो जाएगा। राहुल अपनी हवस भरे इरादों को कामयाब करने के लिए एक अपने मन में प्लान बनाने लगता है। अब आगे लंदन शहर में इकतीस मंजिला आलीशान बिल्डिंग, जिसके ऊपर बहुत ही खूबसूरत तरीके से सिंघानिया कॉरपोरेशन लिखा हुआ था। उस बिल्डिंग के सामने आठ से दस लग्जरियस गाड़ियां आकर रुकती हैं। तभी एक बॉडीगार्ड बीच वाली गाड़ी का जल्दी से आकर दरवाज़ा खोलता है। उसमें से प्रेम बहुत ही शान के साथ साथ उतरता है।
और अपने तेज कदमों के साथ अंदर जाता है। ब्लैक कलर का श्री पीस सूट, हाथ में महंगी घड़ी, बाल सलीके से जेल से सेट किए हुए, आंखों पर ब्लैक गर्ल्स और दूसरे हाथ में फोन लिए बहुत ही रोब के साथ अंदर आता है। प्रेम को देखकर सभी लोग प्रेम को ग्रीट करते हैं और बहुत ही सीरियस होकर सभी लोग अपने अपने काम में फोकस कर रहे होते हैं, क्योंकि उन्हें पता था कि उनके बॉस को काम में लापरवाही बिल्कुल भी पसंद नहीं है। लेकिन जो लड़कियां थीं, काम करते हुए भी अपनी तिरछी नज़रों से सिर्फ प्रेम को ही देख रही थी और ठंडी आहें भर रही थी। प्रेम सीधा अपने केबिन में जाता है और प्रेम के जाते ही सभी लड़कियों की आपस में बातें शुरू हो जाती हैं। हाय यार, ये बॉस कितने हैंडसम हैं, अगर यह रोज ऑफिस आए ना तो कसम से मैं तो एक भी दिन की छुट्टी ना लूं, बल्कि मैं तो संडे में भी आने के लिए तैयार हूँ। दूसरी लड़की, सच में यार क्या पर्सनैलिटी है, क्या हो रहा है इनका, एकदम खतरनाक जानलेवा। तीसरी लड़की, लेकिन यार सर ना कभी भी नज़र उठाकर हमें नहीं देखते, हमें क्या किसी भी लड़की को नहीं देखते। पहली लड़की, यही तो खास बात है इन्होंने में कि ये किसी को नज़र उठाकर नहीं देखते और यही बात तो इन्हें ज़्यादा अट्रैक्टिव बनाती है, वरना बाकी ऑफिस के एम्प्लॉयज़ तो हमारे आगे पीछे घूमते रहते हैं। दूसरी तरफ प्रेम अपने ऑफिस में आकर अपनी हेड चेयर पर बैठ जाता है और इंटरकॉम से नताशा को बुलाता है और अपनी असिस्टेंट नताशा को बुलाता है। नताशा प्रेम के ऑफिस में जाने से पहले अपने मेकअप का टचअप करती है, जो बाल उसने बांध रखे थे उन्हें खोल लेती है और अपनी शर्ट के ऊपर के तीन बटन भी खोल लेती है, जिससे उसकी क्लीवेज साफ दिखाई देती है। और फिर अपने हाथ में एक नोटबुक एक पेन लेकर प्रेम के केबिन में जाती है। केबिन के बाहर खड़ी होकर नताशा एक बार फिर से मिरर में अपने आप को देखती है और फिर बहुत ही अदा से डोर नोक करती है। अंदर से प्रेम की आवाज़ आती है, कमिंग। नताशा बहुत ही अदा के साथ चलते हुए प्रेम के सामने आती है, लेकिन प्रेम अपने लैपटॉप में घुसा रहता है। वह एक नज़र उठाकर भी सामने नहीं देखता। नताशा प्रेम के सामने खड़े होकर अपने चेहरे पर मुस्कान ले प्रेम को ग्रीट करती है। Natasha, good morning sir. तो प्रेम नताशा की तरफ देखता है और जवाब में अपनी गर्दन हिला देता है और फिर प्रेम सीधा नताशा से पूछता है, हमारी न्यू कंपनी का काम कहाँ तक पहुँचा है? मुझे उसकी सारी अपडेट 10 मिनट के अंदर अपने टेबल पर चाहिए। नताशा, आपको 10 मिनट भी इंतजार करने की ज़रूरत नहीं है। मुझे पता था कि आप आते ही सबसे पहले अपनी न्यू कंपनी की अपडेट पूछेंगे।
इसीलिए मैं अपडेट लेकर आई हूँ। प्रेमा गुड तो बताओ क्या अपडेट है न्यू कंपनी की? नताशा सर बिल्डिंग का ऑलमोस्ट सारा काम खत्म हो चुका है और तीन दिन में ही सारा सेटअप भी वहां पर तैयार हो जाएगा। और जिस डेट को आपने ओपनिंग रखी है उस डेट से दो दिन पहले ही आपको हमारी न्यू कंपनी रेडी मिलेगी। प्रेमा गुड और ओपनिंग पार्टी में लंदन शहर के बड़े से बड़े बिजनेसमैन आएंगे तो पार्टी की सारी तैयारी तुम देखोगी और किसी भी चीज़ की कोई कमी नहीं होनी चाहिए। नताशा, डोंट वरी सर, कोई कमी नहीं रहेगी। प्रेम, ओके अब तुम जा सकती हो। प्रेम का डायरेक्टली उसे जाने के लिए बोल देना नताशा को अच्छा नहीं लगता और नताशा के चेहरे पर जो इतनी बड़ी स्माइल थी वो एकदम से गायब हो जाती है और नताशा का चेहरा लटक जाता है। नताशा गुस्से से अपने हाथ की मुट्ठी पूछ लेती है और प्रेम के केबिन से निकलकर अपने केबिन में जाकर गुस्से से अपनी चेयर पर जाकर बैठ जाती है और गुस्से से अपने हाथ में ली नोटबुक और पेन को फेंक देती है। और कितना इंतजार करना पड़ेगा मुझे, पिछले पाँच साल से मैं तुम्हारे हर एक काम को पूरा शिद्दत से कर रही हूँ, लेकिन तुम एक नज़र उठाकर मुझे नहीं देखते। आखिर कमी क्या है मुझ में? फिर नताशा अपने चेहरे पर शैतानी मुस्कान लिए खुद से बोलती है, एक ना एक दिन तो मैं तुम्हें पाकर ही रहूंगी। फिर ना वो तुम्हारी प्राची कुछ कर पाएगी और ना ही तुम्हारी वो सो कॉल्ड नाम की बीवी। मन्नत और प्रेम के रिश्ते के बारे में अभी किसी को नहीं पता था, इसीलिए नताशा को अभी भी यही लगता था कि प्रेम की लाइफ में सिर्फ प्राची ही है। फिर नताशा अपने डोर से कुछ पेपर बाहर निकालती है और उन पेपर्स को देखते हुए बोलती है, प्राची को तो मैं जब चाहो तब आपकी ज़िंदगी से बाहर निकाल कर फेंक सकती हूँ, लेकिन लेकिन मेरी असली प्रॉब्लम तो आपकी बीवी है। अच्छा खासा उस दिन आपका डिवोर्स हो जाता, लेकिन उसकी खूबसूरती ने आपको अपना दीवाना बना दिया, लेकिन वो भी आपको छोड़कर चली गई। फिर नताशा अपनी गर्दन पर अजीब तरीके से हाथ फेरते हुए बोलती है, अच्छा हुआ कि खुद ही आपको छोड़कर चली गई, वरना उसका भी बाकी लड़कियों की तरह वही हाल होता जिन लड़कियों ने आपके करीब आने की कोशिश भी की है। फिर नताशा प्रेम की फोटो को अपने हाथ में लेती है और उसके होठों पर उंगली फिराते हुए उसके होठों को चूम लेती है। तुम नहीं जानते प्रेम, तुम्हें पाने के लिए मैंने क्या क्या छोड़ा है। पैसे की कमी नहीं है मेरे पास, तुम नहीं जानते मैं कितने बड़े बिजनेसमैन की बेटी हूँ। बस तुम्हारे करीब रहने के लिए तुम्हारी पर्सनल असिस्टेंट की जॉब कर रही हूँ, जबकि मेरे डैड मुझे अपनी कंपनी का सीईओ बनाना चाहते हैं। नताशा वापस से उन पेपर को अलमारी में रख देती है और फिर अपनी केबिन को पूरी तरह से रिमोट कंट्रोल से बंद कर देती है।
और फिर अपने बैग से एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस निकालती है और उसे अपने पैरों के बीच में ले जाते हुए अपने अंदर लगा लेती है और रिमोट कंट्रोल से उस डिवाइस को स्टार्ट कर देती है। डिवाइस के स्टार्ट होते ही नताशा आंखें बंद करके प्रेम को याद करने लगती है और आहें भरने लगती है। नताशा इस वक्त प्रेम को अपने जिस्म के अंदर इमेजिन कर रहे थे और कुछ देर बाद उस इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस से खुद को सेटिस्फाई करने के बाद नताशा गहरी सांस लेकर खुद से बोलती है, अभी तो इन मशीनों से काम चलाना पड़ता है, ना जाने कब तुम मेरी प्यास बुझाओगे। प्रेम के केबिन में प्रेम अपने काम में बहुत ज़्यादा बिजी था कि तभी प्रेम का फ़ोन बजता है और जब प्रेम फ़ोन देखता है तो किसी अननोन नंबर से कॉल आ रहा था। अननोन नंबर देखकर प्रेम फ़ोन कट कर देता है और फिर से अपना काम करने लगता है, लेकिन थोड़ी देर बाद फिर से प्रेम का फ़ोन बजता है और उसी अननोन नंबर से कॉल आता है और प्रेम फिर से कॉल कट कर देता है। थोड़ी देर बाद में प्रेम की सभी बोर्ड मेंबर्स के साथ मीटिंग थी और वो मीटिंग चल ही रही थी कि तभी प्रेम का फ़ोन फिर से बजता है और उसी अननोन नंबर से कॉल आता है और अब प्रेम उस नंबर से इरिटेट हो गया था। प्रेम फिर से कॉल कट कर देता है और अपनी मीटिंग कंटिन्यू करता है। मीटिंग खत्म हो जाती है और प्रेम अपने केबिन में फिर से काम करने लग जाता है, लेकिन फिर से उसी अननोन नंबर से दोबारा प्रेम को कॉल आती है और फिर से अननोन नंबर देखकर प्रेम कॉल कट कर देता है। प्रेम एक बहुत बड़ा बिजनेसमैन है और किसी आम आदमी के लिए प्रेम का नंबर निकालना एकदम नामुमकिन है। अगर प्रेम से किसी को मिलना है, बात करनी है या कोई भी मीटिंग करना चाहता है तो पहले उसे अपॉइंटमेंट लेनी होगी, उसके बाद ही वह इंसान प्रेम से मिल सकता है। इसीलिए प्रेम अपने प्राइवेट नंबर पर किसी अननोन पर्सन का फ़ोन नहीं उठाता था। प्रेम के पर्सनल नंबर पर कॉल या तो फैमिली मेंबर्स कर सकते थे या फिर उसके फ्रेंड या फिर ऑफिस में जो उसके बहुत ही ज़्यादा क्लोज या फिर इम्पोर्टेंट पर्सन है, वही प्रेम को डायरेक्टली कॉल कर सकते थे। शाम के लगभग चार बजे बजे प्रेम का फ़ोन फिर से रिंग करता है और उसी अननोन नंबर से कॉल आता है, लेकिन इरिटेट होकर इस बार प्रेम फ़ोन उठा लेता है और बहुत ही गुस्से में बोलता है, हेलो। और तभी फ़ोन के दूसरी तरफ से एक बहुत ही प्यारी आवाज़ सुनाई देती है, हेलो। और प्रेम झट से वो आवाज़ पहचान जाता है कि ये उसकी प्यारी बीवी मन्नत है। प्रेमा वाइफी, मन्नत जी, मैं आपको सुबह से कॉल कर रही हूँ, लेकिन आप मेरा कॉल ही नहीं उठा रहे। सच कहते हैं लोग, आप बाकी काम में बहुत ज़्यादा बिजी रहते हैं। मन्नत की बात सुनकर प्रेम के चेहरे पर स्माइल आ जाती है और फिर प्रेम मुस्कुराते हुए बोलता है, बिजी तो मैं बहुत रहता हूँ, काम भी बहुत सारा रहता है, लेकिन अगर ये पता होता कि ये नंबर तुम्हारा है और तुम मुझे याद कर रही हो तो सारे काम छोड़कर तुम्हारे पास आ जा। प्रेम की बात सुनकर मन्नत शर्मा जाती है। प्रेम आगे बोलता है, वैसे क्या बात है वाइफी, जो तुम मुझे सुबह से कॉल कर रही हो? मन्नत थोड़ा झिझकते हुए बोलती है, वो वो क्या आप आज थोड़ा जल्दी आ सकते हैं? अगर आपको कोई प्रॉब्लम ना हो, अगर आपको कोई ज़रूरी काम है तो कोई बात नहीं। आप प्रेमा, तुमसे ज़रूरी मेरे लिए कोई काम नहीं है, लेकिन तुम आज मुझे जल्दी क्यों बुला रही हो? कुछ हुआ है क्या वाइफी? तुम ठीक तो हो? कोई प्रॉब्लम है? किसी ने कुछ कहा तुमसे? मन्नत, नहीं नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं बस। इतना बोलकर मन्नत चुप हो जाती है तो प्रेम बोलता है, मैं बस क्या वाइफी? मन्नत झिझकते हुए बोलती है, मेरी कजन सिस्टर अर्चना और उसका हस्बैंड भी यहाँ लंदन में ही है और वो लोग भी इसी होटल में ही रुके हुए हैं। जब मैं आपको फ़ोन देकर वापस आ रही थी तभी मेरी उनसे मुलाकात हुई थी। फिर उन्होंने बोला कि आज रात का डिनर साथ में करेंगे और उन्होंने ये भी कहा कि मैं अपने हस्बैंड को आई I mean mean कि आपको अपने साथ लेकर आऊँ। अगर आप साथ में चलेंगे तो मैं फिर आज का डिनर नहीं बनाऊंगी, लेकिन अगर आपको आने में लेट होगा तो मैं फिर आपके लिए डिनर बना के रखूंगी, और अगर आप नहीं भी आएंगे तो कोई बात नहीं, मैं उन्हें कोई ना कोई बहाना बना दूंगी। प्रेम कुछ सोचते हुए बोलता है, नहीं वाइफी, तुम्हें कोई बहाना बनाने की ज़रूरत नहीं है, मैं शाम को सात बजे बजे तक आ जाऊंगा, फिर हम साथ में डिनर के लिए चलेंगे। प्रेम की बात सुनकर मन्नत खुश हो जाती है और मन्नत खुश होकर बोलती है, ओ थैंक यू, मैं शाम को आपका इंतजार करूंगी। इतना बोलकर मन्नत फ़ोन रख देती है और प्रेम भी मन्नत की बात सुनकर मुस्कुरा देता है। बहुत ही ध्यान से मन्नत के नंबर को देखता है और फिर उस नंबर को वाइफी के नाम से सेव करता है।